नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel the Trade Bull Official में। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि bank Nifty कल 6 जनवरी के दिन कहां पे कामकाज कर सकता है, आपके कॉल पुट के क्या टारगेट रहेंगे। बट वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं बता दूं, कल हमारा मैराथन सेशन है और मैराथन सेशन जो हमारा होता है ये सिर्फ पेड मेंबर्स के लिए होता है, जो मास्टर क्लास प्रो एडिशन या जिन्होंने सेपरेटली मैराथन प्रोग्राम खरीदा हुआ है। तो कल मैं लाइव नहीं आऊंगा, थोड़ा ध्यान से जो फ्री सब्सक्राइबर्स हैं ध्यान से ट्रेडिंग करें। दोस्तों, पहले मार्केट ने आज, अब देखते हैं कैसे कामकाज किया। पहले मार्केट ने हमें गैप अप ओपनिंग दी तकरीबन 43,100 लेवल्स के आसपास। ओपन होते ही मार्केट ने पहले ही पाँच मिनट दस मिनट के अंदर इमीडिएटली यहाँ 42,900 का लेवल ये छुआ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मार्केट डबल टॉप बनाने गई और डबल टॉप बनाने के बाद जैसे ही अगर आप देखेंगे मार्केट में डबल, ये डबल टॉप पैटर्न मार्केट में कंप्लीट हुआ, हमें यहाँ पर एक अच्छा खासा फॉल नीचे देखने को मिला और तकरीबन 10 बजे मार्केट ने वापस एक पुल बैक लिया ऊपर जाने के लिए और उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ ही एक पैटर्न्स मार्केट में देखने को मिलते रहे। हल्के हल्के पुल बैक लेने के बाद मार्केट नीचे जाती रही। दिन का लो Bank Nifty ने 42,300 लेवल्स के आसपास लगाया। इसके बाद तकरीबन डेढ़ बजे के बाद मार्केट यहाँ पर अगर आप नोटिस करेंगे ये एक पैटर्न बनाते हुए ऊपर जाती रही। क्लोजिंग Bank Nifty ने दी है 42,608 लेवल्स के आसपास। <coughs> एक्सक्यूज मी। अब अगर आप देखेंगे मार्केट में एक ट्रेंड लाइन ये नीचे की तरफ से फॉलो हो रही है मार्केट में, जो सपोर्ट दे रही है, और अगर आप ऊपर की तरफ देखेंगे तो ये आपको एक यहां पर रेसिस्टेंस लाइन नजर आ रही होगी। अब कल मार्केट में कहां पे कामकाज हो सकता है, क्या चीजें रहेंगी, तो दोस्तों बात करते हैं पहले ग्लोबल मार्केट्स की। तो ग्लोबल मार्केट्स इस टाइम पर डीप रेड में है वीडियो बनाते समय। अगर हम डाउ जोन्स की बात करें तो डाउ जोन्स इस टाइम पर वीडियो बनाते समय तकरीबन minus three hundred and fifty four points पर है। अगर हम यहां पर बात करें एनडीएक्स की, मतलब कि नैस्डैक की, तो नैस्डैक यहां वीडियो बनाते समय 154 पॉइंट्स पर माइनस में है। अगर हम एस एंड पी इंडेक्स की बात करें, स्टैंडर्ड एंड पुअर इंडेक्स की, तो वो तकरीबन माइनस थर्टी नाइन पॉइंट्स के आसपास है। और अगर हम बात करें एस जी एक्स निफ्टी की, सिंगापुर निफ्टी की, तो सिंगापुर निफ्टी इस टाइम पर सिर्फ माइनस चौबीस पॉइंट चल रहा है। अब अगर आप यहाँ पर बात देखें तो ग्लोबल मार्केट्स में गैप डाउन्स और नेगेटिव इवेंट्स आपको देखने को मिलेंगे। हम ऑलरेडी यहाँ पर एक नेगेटिव ओपनिंग आज देख चुके हैं, तो इसका इतना इफेक्ट हमें कल देखने को मार्केट में नहीं मिलने वाला। मतलब कल मैं मार्केट के अंदर एक फ्लैट ओपनिंग एक्सपेक्ट कर रहा हूं मार्केट में। हो सकता है मार्केट यहां से आपको प्लस माइनस हंड्रेड की ओपनिंग दे दे, लेकिन तकरीबन मार्केट में फ्लैट ओपनिंग के ज्यादा चांसेस हैं। अब अगर मार्केट फ्लैट ओपन होती है तो क्या लेवल्स बनेंगे? बहुत सिंपल सी चीज है, आपको वेट करना है 42,748 लेवल का। इसके ऊपर अगर मार्केट जाने की कोशिश करती है, डेफिनेटली यहां पर कॉल की पोजीशंस हम बनाना पसंद करेंगे। टारगेट्स फिर ऊपर की तरफ 42,900 और 43,000 तक के हो सकते हैं। अगर मार्केट यहां पर इस trend lines का ब्रेकडाउन देती है, ये जो देखिए ये जो बनी हुई है, इस trend lines का ब्रेकडाउन देती है और आपको 42,540 इस लेवल के नीचे निकलती हुई नजर आए, तो डेफिनेटली पुट की पोजीशंस आपको बनानी है। टारगेट्स नीचे की तरफ 42,400 और 42,300 तक के देखने को मिल सकते हैं। बट दोस्तों मैं आपको यहां पर बार-बार सचेत कर रहा हूं, 42,748 बहुत क्रूशियल लेवल है मार्केट के लिए। इसके ऊपर जाता है, गलती से भी पुट की पोजीशंस मत बनाइएगा, सिर्फ कॉल की पोजीशंस और टारगेट्स आपको बता दिए 42,900 और 43,000 के। दोस्तों कल मैं मार्केट के अंदर नहीं होऊंगा, थोड़ा ध्यान से संभल के ट्रेड करिएगा। मैराथन सेशन है तो आप लोगों से फ्री यूजर्स से मुलाकात होगी मंडे के दिन। तो जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, thank you and bye.